Guys welcome back to our new video. आज हम आपके लिए लेके आए हैं माचिस की एक बहुत ही अच्छी magic trick, जिसको देखने में आप सभी को मज़ा भी आएगा और हम आपको ये मैजिक सिखाएंगे भी। सबसे पहले हमको इन दो माचिस को साइड में रख देना है और इसके ऊपर माचिस के ऊपर जो कवर होता है हमको उस कवर को आप अच्छे से देख लीजिए। फिर हम इस कवर को आपको निकाल को इसके ऊपर के बॉक्स को निकाल देना है और देखिए अभी हम इसको निकाल के आपको दिखाते हैं। निकालिए भाई निकालिए। और हमने इसके ऊपर के बॉक्स को हटा दिया है और आप देख सकते हैं हमने इसको छुपा के रख दिया है। और इसके बाद हमें इसके ऊपर की माचिस हैं जो उसको हटा देना है। गाइस आप देख सकते हैं हमने इसकी माचिस को हटा दिया और अभी हमारे पास कोई बॉक्स भी नहीं है। अब हम आपको दिखाएंगे मैजिक। तैयार हो जाइए, हमारा भाई है जो अभी आपको मैजिक करके दिखाएगा। अभी आप अच्छे से इस बॉक्स को देख लीजिए, कहीं इसमें कुछ झोलमाल तो नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें कुछ भी नहीं है। हमारे भाई के हाथ को भी आप चेक कर लीजिए, देखिए उसके हाथों में कुछ नहीं है। अभी वो आपको मैजिक करके दिखाएगा। Let's so guys आप देख सकते हैं हमारे भाई ने आपको मैजिक करके दिखाया है। उसने उस छोटे ड्रॉयर को चेंज कर दिया है एक माचिस के पूरे बॉक्स में। आप इसको चेक कर लीजिए थोड़ा, भाई साइड से दिखा दो गाइस को, गाइस को साइड से दिखाओ भाई, साइड से, हाँ। और आप गाइस देख सकते हैं हमारे भाई ने आपको साइड से दिखा दिया है। और अभी हम आपको इसमें एक माचिस जला के भी दिखाएंगे, जिससे आपको कोई ये ना लगे किसी को भी कि आप देख सकते हैं गाइस इससे माचिस भी जल रही है। भाई एक और माचिस जला के दिखाओ। क्या है गाइस, हवा के कारण उससे माचिस बुझ जा रही है बार बार। आप देख सकते हैं हमारा भाई अभी फिर से आपको मैजिक करके दिखाएगा, जो कि इस माचिस के पूरे पैकेट को फिर से उस ड्रॉयर में चेंज करके दिखाएगा। दिखाओ भाई दिखाओ। सो गाइस सिंपली आप देख सकते हैं फिर से हमारे भाई ने उसको बॉक्स में चेंज कर दिया है, बॉक्स से इसको ड्रॉयर में चेंज कर दिया है। गाइस हमारा भाई अभी आपको साइड से इसको दिखाएगा। गाइस आपको इसमें कोई झोलमाल तो नहीं लग रहा है। आप देख सकते हैं हमारे भाई ने पूरा आपको मैजिक करके दिखाया है। अगर आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। इसी बात में हमारा भाई फिर से आपको इसको माचिस का बॉक्स बना के दिखाएगा। भाई फिर से दिखाओ भाई इसको। गाइस आप देख सकते हैं और फिर से उसने ड्रॉयर को माचिस के पूरे बॉक्स में चेंज कर दिया है। इसी बात पे एक लाइक तो बनता है। आशा है कि आप सभी को हमारी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। और गाइस अभी हम आपको सिखाएंगे कि ये कैसे इस मैजिक को किया जाता है। वैसे ये बहुत ही पुराना जादू है और बहुत ही सिंपल जादू है। आप सभी को सीखना है तो हमारे वीडियो को पूरा देखें। वैसे एक माचिस को साइड में रख देते हैं और अभी हमको इन दोनों माचिसों की सीख्स जो होती हैं उनको बाहर रख देना है, निकाल के वही रख दो। और गाइस इस वाली को भी हम खाली कर देंगे।
और हम इस वाले के एक के कवर को लेंगे, एक के ड्रॉयर को लेंगे, एक माचिस के। तो हम एक माचिस के कवर को साइड में रख देंगे। सो गाइस हमने इनको साइड में रख दिया है और अभी हमको इस ड्रॉयर को लेना है और इसके कवर को लेना है, जिसको एक वन साइड से कट कर लेनी है। सो गाइस आप देख सकते हैं हमारे भाई ने इसको बहुत ही अच्छे से काट दिया है। और अभी हमको इसको क्या करना है कि वन साइड जो इसकी होती है उसको अलग काट के रख देना है। आपको ये बहुत ही सफाई से बिल्कुल ध्यान से करना है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमने इसको काट के रख दिया, हम इसको साइड में रख देंगे। और अभी हमको क्या करना है, गम लेनी है, फेविकॉल। फेविकॉल से इसको इस ड्रॉयर के ऊपर चिपका देना है। इस माचिस के ड्रॉयर के कवर को हमारे भाई ने काट के फेविकॉल से इस ड्रॉयर के ऊपर चिपका दिया है। अभी ये साइड से इसमें छोटा छोटा जो कागज़ दिखने लगता है वो दिखना नहीं चाहिए, इसके लिए हमारा भाई जो उस कैंची से काट लेगा। आप सभी को भी गाइस ऐसे ही करना है, इसको बिल्कुल बारीकी कटिंग आपको इसकी करनी है। सो गाइस आप सब देख सकते हैं हमारी माचिस में बिल्कुल फिनिशिंग आ चुकी है, बिल्कुल एक सी हो गई है। अब हम आपको ये दिखाएंगे कि इसको भाई उल्टा करके दिखाओ। हमारी जो माचिस है वो मैजिक के लिए तैयार हो चुकी है। अभी हम इसको इसमें बॉक्स में इसको डाल देंगे, इसके ड्रॉयर को। सो गाइस आप सब जैसा कि देख सकते हैं हमारी माचिस भी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अभी हम दिखाएंगे आपको कि इसको जादू कैसे करते हैं। लीजिए आप सब भाई, हम इसकी माचिस हैं जो इनको निकाल देंगे। सो गाइस हमने निकाल दिया है और हम इसके कवर को साइड में रख देंगे। देखिए गाइस हमने इसको साइड में रख दिया है और आप सब मैजिक एक बार देख लीजिए। आपको क्या करना है, अपने हाथों से इस ड्रॉयर को ढक लेना है। गाइस हमारे भाई ने इसको ढक लिया है और अभी आपको क्या करना है, धीरे धीरे इसको पलटा देना है, मतलब इसको उल्टी साइड से कर देना है। गाइस आप देख सकते हैं ये माचिस के बॉक्स में कन्वर्ट हो चुका है। अभी हम आपको एक बार हाथ से डायरेक्टली करके दिखाएंगे। सो गाइस आपको क्या करना है, धीरे धीरे अपने हाथों से ढक के इसको टर्न कर देना है। देखिए हमारा भाई आपको करके दिखाएगा। हाँ तो गाइस आप ऐसा धीरे धीरे जब इसको टर्न कर देंगे तो ये ड्रॉयर में कन्वर्ट हो जाएगा। और हाँ, आप इसको फिर से एक बार जब उल्टे साइड टर्न कर देंगे तो ये वापस माचिस के बॉक्स में टर्न हो जाएगा। गाइस अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और नेक्स्ट वीडियो तक आने के लिए बाय बाय।